वेल्कम टू आवर क्लास हम एक्सरसाइज 1.2 सॉल्व कर रहे हैं ncrt class 6 class 6 ncrt exercise 1.2 सॉल्व कर रहे हैं और question number 9 पर देखते हैं को देखते हैं कि तू इस्ट्रिच इस्ट्रिच और शल्ट टू मीटर 15 सेंटी मीटर क्लॉट इस नीडेड आउट आउट ओप 40 मीटर क्लॉट्स हाउ मेनी शल्ट कैन बेस्टेज्ड एंड लो तो how much cloth will remain मतलब कि 40 मीटर कपड़े में से 2 मीटर 15 सेंटी मीटर क्लॉट का एक शल्ट बनता है तो 40 मीटर कपड़े में हम कितनी शल्ट 2 मीटर 15 सेंटी मीटर की बना सकते हैं और कितना remain होगा कितना बचेगा तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक बात यह देखेंगे कि जैसे कि य यह सेंटी मीटर में है तो यह जो दोनों यूनिट है इसकी यह जो दोनों मीटर और सेंटी मीटर है डैमेंशन है दोनों का इसको सिंगल में करेंगे चाहिए पॉइंट में मीटर में करके चाहिए सेंटी मीटर में कर लें तो जैसा कि हम जानते हैं एक मीटर बराबर हैंड एक शर्ड को बनाने में कितने कपड़े की आवशकता है तो दिया हुआ है 2 मीटर 15 सेंटीमेटर तो मीटर को सेंटीमेटर में बदलेंगे ना तो 1 मीटर is equal 100 सेंटीमेटर ना 1 मीटर is equal 100 सेंटीमेटर देन 2 into 100 2 into 100 plus 15 सेंटीमेटर ना 200 plus 15 to 15 सेंटीमेटर लेंस्ट आव क्लॉथ क्लॉथ कितना लंबा है अमारा कितना लंबा है ना तो 1440 एंटी इन्टू हेंड़ेट करेंगे तो कितना आएगा तो 4000 सेंटी मीटर आएगा अब हमने तो निकाला ही है कि एक शल्ड कितने में बनती है एक शल्ड बनके तेयार होती है 215 सेंटी मीटर में तो अब हम क्या करेंगे 4000 को 215 से डिवाइड करेंगे तो जो रिमेंडर आएगा वो हमारा रिमेनिंग क्लॉथ आएगा कि कितना क्लॉथ बचा अपने पास न ठीक है इतना आप लोग कर लेंगे इसतना आप लोग कर लेंगे यहां पर हम क्या करेंगे 215 से 4000 में भाग देंगे हम लोग डिवाइड करेंगे अब 215 वन्जा करेंगे इतने टाइम्स गया फिर एड्जा करेंगे इतने टाइम्स गया यह जो 130 हमारा रिमेनिंग रिमेन क्लाथ है बेटा ठीक है तो देया फूर 18 शर्ट 18 टाइम्स गया तो 18 शर्ट कैन भी इस्टेज एंड 130 सेंटी मीटर हर क्लाथ भी रिमेन मतलब 130 को जब हम उसके फॉर्म में चेंज करेंगे मीटर के फॉर्म में तो आएगा वन मीटर 30 सेंटी मीटर रिमेन बचेएगा कपड़ा ओके बेटा इसको देख लीजे और जो ना समझ मैं फिर से कमेंट करिएगा कर दो आएगा